यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने Kaushambi के Sirathu में जन चौपाल में शामिल हुए। डिप्टी सीएम ने जन सुनवाई कर जनता की समस्या से सीधे रूबरू हुए और समस्या के निस्तारण के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए। उन्होंने भाजपा सरकार में आम जन समुदाय के लिए किए गए काम को गिनाया। डिप्टी सीएम ने कहा कि 2 लाख 16 हजार 800 किसानों को सम्मान निधि दी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि तीसरी बार विपक्ष एक हो रहा है, लेकिन बीजेपी को रोक नहीं पाएंगे। 2024 के चुनाव में 80 में से 80 सीट भाजपा जीतने वाली है। राम मंदिर पर बयान देते हुए उन्होंने कहा कि 500 साल बाद रामलला अपने घर में रहेंगे।
तो देश प्रदेश को सुशासन चाहिए, विकास चाहिए, विकास की गारंटी चाहिए। दो में विकसित भारत चाहिए, तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था तीसरी बार मोदी सरकार ला करके देने की काम करेगी। आत्मनिर्भर भारत बन रहा है, शक्तिशाली भारत बन रहा है, गरीबी से मुक्त भारत बन रहा है। 22 जनवरी को रामलला अपने जन्म स्थान पर 500 साल बाद बहुत आंदोलन हुए, बहुत बलिदान हुए, बहुत संघर्ष हुए, लेकिन अगर श्री राम जन्मभूमि पर आज भव्य मंदिर बन रहा है तो प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनने के कारण बना है।